अभी बहुत R.W.S. के जो प्रेजिडेंट्स हैं, जेनरल सेक्टरीज हैं, R.W.S. मतलब रेजिडेंट वेलफेर असोसियेशन्स जो हैं, और बहुत महलों में से भी कॉलोनीजम के जो ऑफिसर्स हैं, वो हमें फोन करते हैं, के सर कोई ऐसा तरीका है, चूहे बहुत जादा हो रहे हैं, चूहे भी बड़े साइस में, जिसको किसान लोग घूस भी बोलते हैं, तो बड़े-बड़े चूहे हो रहे हैं, तो हमने उनको एक क्वेस्चन पूछा, कि क्या आप लोग बहुत जादा आपके एरिया में कबूत पर कबूतरों को बहुत जादा दाना डाला जा रहा है, एक ही जगा पे दाना डाला जा रहा है, एक ही जगा पे पानी रखके कबूतरों के लिए मलग खुब सारे दाने की डहरी लगा दी जाती है और वहीं पर ही कबूतर आके, तो उन्होंने कहा हाँ, सभी लोगों ने कहा, 99% लोगों ने कहा कि हम लोग खाना डालते हैं, दाना डालते हैं कबूतर, देखें कबूतर को दाना डालना कोई भूरी बात नहीं है अगर आप थोड़ा डालते हैं काईदे से डालते हैं और अलग अलग जगा पर डालते हैं पानी बेशक एक जगा रख दीजे लेकिन जो दाना हैं वो प्लीज एक जगा मठ डालिए उसको कभी यहां डालिए, कभी वहां डालिए कभी दाना वहां डाल दीजे क्योंकि क्या होता है जो दाना बच जाता है उसके पीछे चूहे आते हैं ठीक है, आप ये नोट कीजेगा, जहां पर भी दाना डला जाता है, आप कहीं भी चले जाएए, पूरी, अगर हम दिल्ली की बात करें, दिल्ली NCR की बात करें, गाजियापार, नॉडा की बात करें, आप को, पूरे भारत वर्ष में देख लीजेए, आपको कहीं भी कबूतर का जो दाना डलता है, अगर आप एक ही जगाज जादा दिन तक डालेंगे, आप देखेंगे, वहां आसपास देखिए, चूहों की पूरी फौरी फौरी होगी, नीचे उन्होंने अंडर्गराउंड, उन्होंने बिल टनल्स खोदी होंगी, और वहां पर चूहे रहते कि एक जगा कबूतरों को खाना मत दीजे, अगर आपको वैसे तो कबूतर होता है, कबूतर को केवल अर्बन एरियास में पानी दीजे, पक्षियों को पानी देना चाहिए, पक्षियों को ज़्यादा खाना मत डाले आप, ठना पक्षियों को पानी दीजे आप, वैसे खान तो कबूतर उसी spot पे उसी address पे दुबारा दुबारा आएंगे और वो जो धेरी होगी खाने की यहां जो भी डालते हैं बाजरा का दाना हो चावल हो जो भी आप डाल रहे हैं वो 98% खाना तो वो चुहे खा रहे हैं आप इस चीज को observe कीजेगा आप मेरी बात को मत लीजे इत कीजिए कि जहां ऐसा होता है वहां चुहे क्यों आ रहे हैं आप देखेंगे चुहे दाने के लिए खाने के लिए आते हैं वहां पे तो इसलिए उस हेरिया में चुहे ज़्यादा हो रहे हैं